हेलो वियर्स मैं हूँ कौशल सर्मा आज के इस वीडियो में हम जानेंगे एक्सल के बारे में एक्च्वल में हम एक्सल को सीखते क्यों है यानि की इसकी उपयोगता क्या है दूसरा इसका परपज क्या है यानि हम एक्सल को सीखते क्यों है अगर हम यूजिस के बारे में जाने तो एक्सल का यूज बहुत सारी जगों पर होता है जैसे school में, companies में, factories में, showroom या और भी बहुत सारी ऐसी जगे जहां पर Excel का use बहुत अच्छी तरह से होता है दूसरा, what is purpose of Excel? यानि Excel को हम सीखते क्यों है? तो Excel को सीखने का purpose है, सबसे पहला हम इसमें एक बहुत अच्छी वर्क्षीट बना सकते हैं वर्क्षीट क्या होती है? जो Excel के अंदर हम record डाल रहे हैं, यानि जिस चीज की हम data इसके अंदर भर रहे हैं तो उस data को भरने ही वर्क्षीट का बनाना कहलाता है ठीक है, दूसरा होता है, इसके अंदर हम graph बना सकते हैं, to generate the graph तो कई तरह के इसमें graph बनते हैं, जिनका वेवरण हम आगे बताएंगे, तीसरा है, to maintain the record यानि इसके अंदर जो हमने वर्क्षीट में data भरे हैं, उन data को हम अलग-अलग तरह की conditions में देख सकते हैं यानि उनके data को हम maintain करके रख सकते हैं, जैसे मालो आप किसी school में student के marks maintain करना चाह रहे हैं, तो उसमें बहुत सारे student की list आपने बना के रखी हैं अब हमें ये देखना है कि ऐसे कितने student हैं, जो fail हो गए हैं, या ऐसे कितने student हैं, जिनके percentage 70 से above हैं, तो ये सब हम इस Excel के अंदर बहुत अच्छी तरह से देख सकते हैं अब हम Excel को खोलते हैं, जैसे ही Excel खोलता है, तो इस तरह का view हमें दिखाई देता है, जिसमें सबसे उपर एक पट्टी आपको दिखाई दे रही हैं, इस पट्टी को हम बोलते हैं, टाइटल बार या क्याप्शन बार इस title बार पर corner में ये तीन तरह के button आपको दिखाई दे रहे हैं, इन button को बोलते हैं, control button जिसमें सबसे corner में ये जो cross जासा निशान दिखाई दे रहे हैं, ये close button है, इसके बीच बाला button, maximize या restore button है, और सबसे right side में ये dash जासा निशान दिखाई दे रहा है, इसको हम मिनिवाइज बटन बोलते हैं इसी बार में लेफ साइड में क्विक एक्सिस टूल बार दिखाई दे रहा है ये सॉटकट होते हैं एक्सल में फाइल को सेब करने के लिए या अंडू या रीडो करने के लिए अगर इसमें आप और कोई बटन जोड़ना चाह रहे हैं या हटाना चाह रहे हैं तो इस पॉइंट पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप यह जो दिखाई दे रहे हैं बहुत सारी ओप्संस इनमें से किसी भी एक ओप्सं को आप जोड़ सकते हैं जैसे मालो हमें यहां पर यह न्यूवाला बटन एड करना है या ओपन वाला बटन एड करना है तो जैसे मालो हमणोने क्लिक किया तो आप देख रहे हैं इसमे क्विक एकसेस टूल वार में एक बटन और एड हो गया है open के लिए यहां से हम उस file को डार्यक्ट open कर सकते किसी भी Excel file को आप quick access toolbar से कर रहे हैं उसी को आप ईस office button के दोरा भी कर सकते हैं जैसे ही हम office button पर click करते हैं तो इसके अंदर भी वही option दिखाई दे रहे है new open, save save as print बगारा जिसको आप file को save करना फाइल को खोलना या उसका प्रिंट आउट निकालने से संबंदित काम कर सकते हैं इसके नीचे वाला एरिया कहलाता है रिवन एरिया तो इस रिवन एरिया में यह अलग-अलग तरह के टैप्स हैं जैसे होम टैप इंसर टैप्स पेज लियाउट फॉर्बूला डाटा र अलग विडियो में आपको बताएंगे रिवन एरिया यहाँ पर यह एरिया देख रहे हैं इसको हम बोलते हैं नेम बॉक्स या अड्रेस बार अड्रस वार में हम यह जानते है कि हमारा सेल एक Celle pointer होता है worksheet area में यह वाला, तो यह Celle pointer, हमारा किस position पर रखा हुआ ही को हम यहा अड्रस वार से जान सकते हैं. जैसे अभी हमारे Celle pointer की जो position है वह A column, के Remember R比較ूपर नेम बॉक्स में अभी लिखा हुआ है Aząd मालो, इसकी position हम हम यहां पर रखानें C makes के फिफ्ट रोपर तो नया बॉक्स में या एड्रेक्स बॉक्स में आप देखेंगे कि यहां पर उसकी वो पोजिशन देखा रहा है इसके दूसरी साइड एक लंबी सी पट्टी आप यह देख रहे हैं इस पट्टी को बोलते हैं फॉर्मूला बार इस पट्टी पर हम अलग अलग तरह के फॉर्मूला इंसर्ट कराएंगे जिसके बारे में हम आपको और आगे बिस्तार से बताएंगे किसमें हम कैसे 5 ये देख रहे है इस एरिया को बोलते है हम वर्कशिट ही एरिया या वर्कबुक यह वर्क रिट एरिया बहुत सारे सयल्स में डिवाइड रहती है और एंगे सेल एक रोव और कॉलम से मिलकर बना हुआ रहता है यह जो आप ABCDEFGH यह आप देख रहे हैं इनको हम बोलते हैं कॉलम्स और 12345 इस तरह से यह आप देख रहे हैं नीचे तक इनको हम बोलते हैं रोज यह संख्या में रो और कॉलम्स अगर हम देखें तो कॉलम्स की संख्या होती है 16384 यानि अभी आप जो देख रहे हैं A से लेकर इनकी संख्या होती है XFD तक और रो होती हैं 1 से लेकर 10,48,576 पर इतनी हमें रो और कॉलम्स की जरूत नहीं पड़ती है लेकिन अगर हम इसमें कोई वड़ी वग्शी बनाना चाहे तो आसानी से हम बना सकते है हैं अगर हमें वग्शीट में कोई value एंटर करानी है तो उस value को हम कैसे एंटर कराएं? इसके लिए जहां cell pointer होगा, value वही पर एंटर होगी तो हमें इस बात का ध्यान रखना है कि हमें value किस जगवर एंटर कराना है मालो हम यहाँ पर कुछ value एंटर करा रहे हैं जैसे यह यहाँ यहाँ यहाँ, हम ने ने कुछ value एंटर करा दी, और B column में हमने कुछ value एंटर करा दी, अलगअलग row पर. इन value को अब हम कैसे formula के दिवारा, इनका addition, subtraction या multiplication कराएं, तो यह हम अब यहाँ पर देखेंगे, तो यह हमारे पास जो value डली हुई है A1 में और B1 में अब इन दोनों value को हम add करके C1 में लेके आना चाह रहे हैं तो इसका addition के लिए हम अपने cell pointer को C1 पर रखेंगे अब इनका addition कराएंगे तो इसके लिए इसमें हम किसी भी formula को equal to के साथ start करते हैं तो जैसे हमने यहाँ पर equal to sign प्रेस किया तो यहाँ पर हम लिखाएंगे equal to का sign लगाने के बाद A1 addition के लिए हम plus sign का use करते हैं plus sign लगाने के बाद दूसरी value हमारी डलू हुई है B1 में तो यहाँ पर हमने लिखा B1 जैसे यह interface किया तो आपने देखा कि A1 और B1 की value add होकर C1 में आ गई है अब ऐसा करने की हमें जरुवत क्यों पड़ी है तो viewers अगर हम यहाँ पर बैसे ही 600 लिख देते जैसे मैं अभी यहाँ पर हटा के इस value को और यहाँ पर 600 लिख देते हैं और B1 की value को अब हम यहाँ पर change करते हैं जैसे हमने यहाँ 100 की जगए 200 टाइप किया तो आप देख रहे हैं कि A1 और B1 में हम अगर कोच्छ भी change करते हैं तो उसके C1 में कोई भी बदलाव नहीं आता तो इसके लिए हम चाहते हैं कि अगर हम A1 और B1 में कोच्छ भी change करें तो उसके C1 की value में भी बदलाव आए तो इसके लिए हमें यहां formula लगाने की आवशक्ता पड़ती ही है तो जैसे अभी हम इस value को हटा के यहां पर उस formula से इसको attach करते हैं सबसे पहले equal to का sign a1 plus दूसरी value डली होई है b1 में तो b1 लगा के जैसी interface किया तो यहां आप देख रहे हैं 700 लिखा हुआ आ गया अब अगर हम यहां पर कोई भी changes करते हैं जैसे 200 की जग है यहां 800 करके interface करते हैं तो इसके total में automatically वह value change हो जाती है तो इसी लिए excel सबसे ज़्यादा यूज लोगवा करते हैं क्योंकि इसमें किसी भी value को एक formula के साथ जोड़ दी जाती है तो उसके value में जो भी बदलाप करते हैं तो उसके total में automatically वह बदलाप होता है तो इसी तरह से हमने जैसे अभी addition किया था इसी तरह से हम subtraction भी कर सकते हैं subtraction करने के लिए जैसे दूसरी जगह पर हम formula लगाते हैं मालो हमारी दूसरी value a2 में इसको हम minus करना चाह रहा है बी टू से जैसे ही हमने इस interface किया a2 minus हो गया बी टू से और जो value आ रही है वह यहां पर हमें दिखाई दे रही है तो addition के लिए हम plus sign का यूज करते हैं subtraction के लिए minus sign का यूज करते हैं multiplication के लिए star sign का यूज करते हैं division के लिए यह सिलेश sign का यूज करते हैं और percentage निकालने के लिए यह percentage sign का हम use करते हैं तो यह तो formula लगाने की एक initial stage हुई कि कैसे हम इसके अंदर formula लगाते हैं आगे की वीडियो हम देखेंगे की formula को हम और किस तरह से आसान बना सकते हैं अब हम देखते हैं worksheet के नीचे वाले एरिया को worksheet के नीचे वाले एरिया है यहां से हम अपनी worksheet को zoom in या zoom out कर सकते हैं यह जो आप plus का निसान देख रहे हैं यहां से हम अपनी worksheet को जूम कर सकते हैं यह देखें यहां जूम कर रहे हैं अगर यह बीच वाला बटन को हम प्रेस करें अगर अधर उधर खिसकाते हैं अगर यह बिल्कुल बीच में आ जाता है तो यह 100% view हमें दिखाई दे रहा है अगर minus वाले sign को हम प्रेस करते हैं तो 100 से कम percentage में view हमें दिखाई दे रहा है जो यहां दिखा भी रहा है जैसे अभी यह कितना percent का view सामने चल रहा है वो हमें दिखाई दे रहा है तो अभी हम इसको 100% पर कर लेते हैं जो नॉर्मली रहता है लेफ साइड में डिफॉल्टली इसमें तीन सीट रहती है सीट वन सीट टू और सीट थ्री लेकिन अगर आप इसमें और वक्षीट जोड़ना चाहें तो वह भी हम जोड़ सकते हैं इसके लिए यहां अपना माउस पोइंटर को लेके आएंगे तो नीचे लिखा हुआ रहा है इंसर्ट वर्कषीट इसका सॉटकट है सिफ्ट प्लस एफ 11 अगर जैसे ही हम इस पर क्लिक करते हैं तो एक सीट और बन गई तो यानि अब हमारे पास सीट हो गई है टोटली चार सीट हो गई है यह कि डिफॉल्ट ली जब भी हम किसी भी एक्स संद आया हो तो कृपया इसे लाइक करें और इसको सब्सक्राइब करें जिससे कि हम आगे जो भी नए वीडियो वनाएंगे वो वीडियो आप तक भी पहुंचें और हमें कुछ कमेंट करें जिससे कि हम आपके सवालों का जवाब दे सकें धन्यवाद